हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bolly YoYo में। बिग बॉस के घर जाने सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें Bolly YoYo को। दोस्तों BiggBoss 14 के अंदर आपको नेपोटिज्म एक शब्द देखने को मिलने वाला है। आप दोस्तों इस आपने देखा कि ये प्रमोज में दिखा है कि राहुल वैद्यन ने एक आरोप लगाया है जान कुमार सानू पे नेपोटिज्म को लेकर के। अब आपका इस पे क्या राय है दोस्तों और इस वीडियो पे क्या राय है, कमेंट सेक्शन में आप हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलिए दोस्तों, अगर आपको आप भी बिग बॉस को फॉलो करते हैं और आगे आने वाले एपिसोड के लिए एक्साइटेड है। दोस्तों हम देखते हैं कि रुबीना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कंटेस्टेंट है एक BiggBoss 14 के अंदर कहीं ना कहीं, और उनकी बातें का काफ़ी ज़्यादा लोग सुनते हैं। हालांकि अभी तक जो उनका रहा है वो रवैया रहा है कि समझदार, बट वो चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा घुमा देती है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हम कि आगे आने वाले एपिसोड के दौरान रुबीना भी काफ़ी ज़्यादा खुलते हुए नजर आएंगी और वो अपनी जो अभी तक वो कर रही थी उसमें और बोल्ड अंदाज में राहुल वैद्यन से नॉमिनेशन टास्क के दौरान भिड़ती हुई नजर आएंगी। जब राहुल उनको नॉमिनेट करते हैं तो उस बात का गुस्सा उनको काफ़ी होता है, उन पर वो जवाब देती हैं, लेकिन जब नेपोटिज्म के बारे में वो राहुल बोलते हैं जान को, उसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा भड़क जाती हैं राहुल पे और राहुल को टारगेट करने लग पड़ती है, जहाँ पे वो बोलती हैं कि उन्होंने ये नेपोटिज्म वाली शब्द जो बोली है वो बिल्कुल ही जान कुमार के लिए गलत बोली है, उनको इस तरह की चीज़ें, बेबुनियाद चीज़ें, बेबुनियाद बातें नहीं करनी चाहिए, वो एकदम क्रीप टाइप की चीज़ें कर रहे हैं यहाँ आप दोस्तों। जिसके बाद राहुल भी उनको बोले कि आप अपनी मकड़ी वाली जाल यहाँ पे बोलना मत स्टार्ट कीजिए, आप जो भी बोलते हैं आप खुद ही एक अलग जोन में चली जाती हैं। अब दोस्तों आपको क्या लगता है कि आप राहुल के सपोर्ट में हैं दोस्तों या फिर रुबीना के सपोर्ट में हैं? कमेंट सेक्शन में दोस्तों आप सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलिए दोस्तों। फर्दर अपडेट्स के लिए बिग बॉस के घर से सब्सक्राइब करें Bolly YoYo को। देखते रहिए, हंसते रहिए, हंसाते रहिए। दशहरा की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं।